देश में कई ऐसी घातक बीमारियाँ हैं जो बहुत तेजी से बढ़ रही हैं, फैल रही हैं। उसमें से एक है कैंसर, जिसको लेकर कई सारी स्टडीज, कई सारी रिसर्च ऐसी सामने आई है जिसमें हैरान करने वाले आंकड़े भी हैं। क्या लाइफस्टाइल चेंज करने से ऐसी घातक बीमारियों को आप दूर रख सकते हैं? क्या उसका रिस्क कम कर सकते हैं? इसके बारे में हम जानेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं AIIMS की डॉक्टर, डॉक्टर रीमा दादा, उनसे सीधे बातचीत करते हैं। मैम, अभी तक जो लेटेस्ट स्टडीज, रिसर्च आ रही हैं कैंसर को लेके खास तौर से, वो काफी हैरान करने वाली, परेशान करने वाली स्टडीज हैं। तो क्या लाइफस्टाइल चेंज, हर डॉक्टर बार-बार ये कह रहा है कि लाइफस्टाइल चेंज एक बहुत बड़ा रीजन है इस बीमारी को वेलकम करने के लिए, इस बीमारी को लोग इसीलिए वेलकम ज़्यादा कर रहे हैं क्योंकि अ, आपका लाइफस्टाइल बहुत ख़राब हो गया, उसकी वजह से रिस्क बहुत ज़्यादा इस बीमारी का बढ़ रहा है। तो क्या लाइफस्टाइल बदल लेने से कुछ फ़र्क पड़ेगा, रिस्क कम होगा इस बीमारी का?
हाँ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वाक़ई कैंसर बहुत बढ़ रहा है और इसका एक मुख्य कारण हमारा जीवन शैली से रिलेटेड है। ये देखा गया है ओबेसिटी जो हमारे खान-पान से रिलेटेड है, diet rich in trans fat, salt, sugars, एक बड़ी इन्फ्लेमेटरी डाइट है। जैसे आजकल लोग बर्गर्स, पिज़्ज़ाज़ बहुत रेगुलरली खा रहे हैं, फास्ट फूड खा रहे हैं, सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, स्मोकिंग, अल्कोहल कंजम्पशन, बहुत ज़्यादा मानसिक तनाव जिसके कारण एक ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की और एक इन्फ्लेमेटरी कंडीशन रहती है। और क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन एक स्टेज ऐसा सेट करता है जिसमें देखा जाता है over a period of time it can result in cancer. पहले तो हम स्टडी करते थे कि जीन में म्यूटेशंस होती हैं जिन कारण कैंसर होते हैं, हमारी ट्यूमर सप्रेसर जीन्स होती हैं। जब दो म्यूटेशंस होती हैं एक ही जीन में, जैसे ब्रेक्स ऑफ अ कार, अगर दोनों फेल हो जाए, जैसे फेल हो जाए तो कैंसर होता है। ऑन्को जीन में देखा गया है अगर उनमें म्यूटेशन हो कैंसर होता है। परंतु ये इम्पोर्टेंट है जानना कि ये बस two to three percent mutations होती हैं जो इतनी पेनिट्रेंट होती हैं कि अगर म्यूटेशन हो तो कैंसर होगा। परंतु बाकी जो म्यूटेशंस होती हैं वो कैंसर का रिस्क या ससेप्टिबिलिटी बढ़ाती हैं। और अब ये कंसेप्ट आ गया है कि हमारे गलत दिनचर्या से, गलत खान-पान से, क्रॉनिक स्ट्रेस से हमारा डीएनए का एक्सप्रेशन, बिहेवियर बदल जाता है। और अगर हम एक डाइट लेते हैं, जैसे कि बहुत इन्फ्लेमेटरी डाइट है, तुम ओबीज हो, तो उससे कई जीन्स का एक्सप्रेशन बढ़ जाता है जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होती हैं, जिनको हम इन्फ्लेमेटरी जीन्स कहते हैं। और कई जीन्स जो हमारे लाभदायक होती हैं उनका एक्सप्रेशन लेवल कम हो जाता है। सो एपिजेनेटिक चेंजेस होते हैं। सो, अब ये कंसेप्ट है कि अगर हम अपने दिनचर्या को, अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करें, हम एक होल प्लांट बेस्ड डाइट खाएं, रेगुलर अपने दिनचर्या में योगा को अपनाएं, चाहे वो 25-30 मिनट ही करें।
मैं यहाँ पे आपको इसलिए रोक रही हूँ, मैं ये पूछना चाह रही हूँ, आपने योगा का भी अभी जिक्र किया, आपने डाइट का जिक्र किया, तो कितना बड़ा role yoga, exercise, workout, diet, ये सब निभा सकते हैं हमारी ज़िंदगी में ताकि हम अपनी ज़िंदगी में इस तरह की जो घातक बीमारियाँ हैं, बड़ी बीमारियाँ हैं, परेशान करने वाली बीमारियाँ हैं, उसका रिस्क कम कर सकें? कितना बड़ा रोल ये निभाएँगे?
हम पिछले 16-17 साल से योगा का इफ़ेक्ट स्टडी कर रहे हैं डिफरेंट लाइफस्टाइल डिजीज़ेज़ में, जैसे कि बांझपन में, डिप्रेशन में। और हमने ये देखा है कि जैसे जिन आदमियों के शुक्राणु का डीएनए नष्ट हो जाता है, पुअर क्वालिटी का होता है, उनके बच्चों में चाइल्डहुड कैंसर ज़्यादा पाए जाते हैं। और वो शुक्राणु का डैमेज होता है जो फादर स्मोक करते हैं या उनकी एज ज़्यादा होती है। उसी तरह हमने अब जब स्टडी किया तो हमने ये देखा है कि जब आप योगा करते हो और जिस जब मैं योगा कह रही हूँ, ये आसना, प्राणायाम और ध्यान और अवेयरनेस ऑफ ब्रेथ का हम बड़ा फोकस करते हैं मेरे ध्यान के समय। तो हमने देखा है कई जीन्स जो हमारे सेहत के लिए अच्छी होती हैं, जैसे डीएनए रिपेयर जीन्स का एक्सप्रेशन, एंटी इन्फ्लेमेटरी जीन्स का एक्सप्रेशन, ये बढ़ जाता है। जो जीन्स टीलोमियर लेंथ को मेंटेन करती हैं, जो जीन्स एंटीऑक्सीडेंट जीन्स होती हैं, उनका एक्सप्रेशन बढ़ता है, हमारी एंटीऑक्सीडेंट रिपेयर कैपेसिटी बढ़ती है, बॉडी का फाइटिंग मैकेनिज्म जो इन्फेक्शंस को कम्बैट करता है, जो इन्फ्लेमेशन को कम्बैट करता है, उनका एक्सप्रेशन लेवल बढ़ता है। तो अगर हम योगा ऑन अपने दिनचर्या में अपना लेते हैं, अपनी लाइफस्टाइल में इंटीग्रेट कर लेते हैं, तो हम बहुत हद तक ये जो लाइफस्टाइल डिजीज़ेज़ हैं और और अपने खान पीन को रेगुलेट करते हैं, होल प्लांट बेस्ड डाइट खाएं, अपना सॉल्ट शुगर्स की मात्रा अपने डाइट में कम रखें और ट्रांस फैट्स ये ना खाएं, तो हम बहुत हद तक अपने ये रेगुलेट कर सकते हैं कि हमारे को ये डिजीज़ेज़ ना हों।
मैम एक और सवाल, जिस स्टडी की आप जिक्र कर रहे हैं कि पिछले कितने सालों से आप लोग योगा पे रिसर्च और स्टडी कर रहे हैं अलग अलग डिजीजेस को लेकर, तो इस स्टडी के बारे में ज़रा बताइए कि कब कब होती है, कितने वक्त में आप लोग करते हैं, कितने लोगों पे की जाती है, किस तरह की बीमारियों को देखा जा रहा है कि उसमें रिस्क जो है कम हो रहा है योगा की वजह से।
हाँ, योगा का एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। तो जब हमने 2008 में ये स्टडीज़ शुरू करी, हमने पहले काला मोतिया जिसे ग्लूकोमा कहते हैं उसमें शुरू की, फिर हमने इनफर्टिलिटी जो बांझपन है जो आदमियों के कारण उस पर स्टडी करा, फिर डिप्रेशन पे, फिर एक ऑटो इम्यून डिजीज़ जैसे गठिया का रोग, रूमेटॉइड आर्थराइटिस का उस पे किया, और अब हम काम कर रहे हैं पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जो बहुत गर्ल्स को इफ़ेक्ट कर रहा है और अल्जाइमर्स डिजीज़ पे। तो हमने ये देखा है कि इन सभी डिसऑर्डर डिजीज़ेज़ में ये सारी लाइफस्टाइल डिजीज़ेज़ हैं और ये हमारे अगेन गलत रहन सहन के कारण, ओबेसिटी, सेडेंट्री लाइफस्टाइल के से रिलेटेड हैं।
तो कैंसर के पेशेंट्स पर ये भी हो रहा है ना, कैंसर के पेशेंट्स पर भी आप लोग ये रिसर्च कर रहे हैं ना?
और अ, हाँ, हमने एक स्टडी शुरू करी है जिसमें हम ये देख रहे हैं कि जिन लोगों को बांझपन होता है क्या उनमें ज़्यादा कैंसर्स पाए जाते हैं, और हम अ, उनका उन पे वर्क कर रहे हैं। तो अ, सबसे ज़रूरी हमने यही देखा, चाहे वो काला मोतिया हो, चाहे वो डिप्रेशन हो, चाहे वो रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो, इन सभी में हमने देखा कि योग करने से उनमें बहुत फ़ायदा था। जैसे कि काला मोतिया में हमने देखा कि उसमें इंट्राऑकुलर प्रेशर कम हुआ, जिन लोगों को सर्जरी की ज़रूरत पड़ती थी उनको सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। परंतु सबसे ज़्यादा ज़रूर ज़रूरी है कि वो हर रोज़ उसको, जैसे हम हर रोज़ ब्रश करके निकलते हैं, उसी प्रकार हर रोज़ योग करके अपने घर से निकलें और योग करें। और योग में आसना ही नहीं, प्राणायाम, ध्यान भी करें, जो बहुत महत्वपूर्ण है। केवल 25-30 मिनट किया जाए तो इतना सेहत के लिए फ़ायदेमंद है। उसी तरह हमने देखा जब डिप्रेशन होता है, और आजकल तो हम बच्चों में भी ये देख रहे हैं, अगर हम योग करते हैं तो उससे कई फैक्टर्स सिक्रीट होते हैं जो नॉट ओनली हमारे ब्रेन के बायोकेमिकल न्यूरोट्रांसमीटर्स और ऐसे न्यूरोट्रोफिक फैक्टर्स होते हैं जो न्यूरॉन्स को नरिश करते हैं, जो सिनैप्टोजेनेसिस प्रमोट करते हैं, परंतु ब्रेन में एनाटॉमिकल चेंजेस होते हैं, जो ग्रे मैटर बढ़ता है और ब्रेन की फाइटिंग पावर फॉर जैसे इमोशनल रेजिलिएंट, ग्रिट, ये बढ़ती है, जैसे फैक्टर्स हैं ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रोफिक फैक्टर्स। तो ये तो इतना इम्पोर्टेंट है, जैसे हम देख रहे हैं बच्चों में इतना मानसिक तनाव है, सुसाइड्स इतने हो रहे हैं, तो अगर बच्चे ये अपनाएं, ये नहीं कि ज़रूरी कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए जब अपनाओ, अगर अपने दिनचर्या में अपना लो तो बच्चों की इमोशनल रेजिलियंस बढ़ेगी, उनकी कंसंट्रेशन, अटेंशन, लर्निंग, मेमोरी बढ़ेगी। You know they will be more competent to face the day to day problems. And
और मैम एक चीज़ ये पूछना चाहूँगी कि आपने योग की बात की और आपने ये भी कहा दिन में 20 से 25 मिनट आप योग करिए, चाहे कोई बीमारी हो या नहीं हो, लेकिन कहीं ना कहीं लाइफस्टाइल को बेहतर आपके बनाएगा। तो सिर्फ योगा या उसके अलावा भी जैसे बाकी वर्कआउट्स लोग सजेस्ट करते हैं, बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जो सजेस्ट करते हैं जैसे वॉकिंग, रनिंग, क्या इसको भी शामिल करें तो कुछ बेहतर होगा या सिर्फ योगा ही अगर कर रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा कि इवन वॉकिंग बहुत बेनिफिशियल है और फ्रेश एयर में करो तो बहुत अच्छा है। पर मैं ये एम्फसाइज़ करना चाहती हूँ, जैसे आजकल इतना पोल्यूशन है तो हमें बोला जाता है इंडोर्स रहो, और पोल्यूशन के लेवल ज़्यादा सुबह और शाम होते हैं, कहते हैं दोपहर को जाओ, जब इतनी गर्मी है कहाँ जाओ। तो आई थिंक घर पे अगर आप योग ही करें, फैमिली के साथ करें, तो आप हर पर्सन का सेहत इम्प्रूव कर सकते हैं। पर डेफिनेटली वॉकिंग के बहुत यूजेस हैं, बहुत फ़ायदा है सेहत के लिए। तो और योग करने पे, क्योंकि हमने ये स्टडीज़ करी हैं, तो हमने देखा है कि उससे जैसे कई बार हम सोचते हैं कि चलो ये डिप्रेशन है, इससे केवल you know mind का रोग है, परंतु ये बताना चाहती हूँ कि ये बॉडी एक एज अ होल है। अगर हमें कोई है, जैसे for example polycystic ovarian syndrome है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस है या काला मोतिया है, इससे हमारे को कोमॉर्बिड डिप्रेशन होता है, हमारे स्ट्रेस एंजाइटी लेवल्स बढ़ते हैं। उसी तरह जब हमें डिप्रेशन है, ये हमारे हेल्थ और वेलबींग को इफेक्ट करता है, एक एक सेल को इफेक्ट करता है। और योग हमारे मानसिक और शारीरिक रोग को इक्वली पावरफुली कम्बैट करता है। और हमने देखा है कई कॉमन अंडरलाइंग फैक्टर्स होते हैं, कोई भी रोग हो, योगा उन सबको you know target करता है और ओवरऑल हेल्थ एंड वेलबींग को इम्प्रूव करता है। इसलिए योग का इतना इम्पोर्टेंट रोल है कि अगर हम रेगुलरली करें, हम डिजीज़ेस को प्रिवेंट कर सकते हैं होने में, हेल्थ को प्रमोट कर सकते हैं and it can act as a very powerful adjunct in the management of these diseases.
यानी कि 2008 से AIIMS लगातार योग पर स्टडी कर रहा है और अलग-अलग बीमारियों के पेशेंट्स पर योगा को।
हाँ जी, हम लोग 2008 से कर रहे हैं और पहले डॉक्टर बिजलानी थे फिजियोलॉजी में, वो भी ये काम करते थे। उन्होंने एक इंटीग्रेटेड हेल्थ सेंटर खोला था और अब हम कर रहे हैं और अब तो AIIMS के बहुत डॉक्टर्स कर रहे हैं। हमारा एक centre for integrated medicine and research भी है, CIMR, जिसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं योग का असर देखने के लिए, जैसे कि एपिलेप्सी में कैसा होता है, स्ट्रोक्स में क्या फ़ायदा है, हार्ट डिजीज़ेज़ में और बहुत सारे डिजीज़ेज़ में अब हम योग का असर देख रहे हैं।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना डॉक्टर रीमा दादा जिन्होंने बताया कि लाइफस्टाइल डिजीजेज, डिप्रेशन से लेकर एंजाइटी से लेकर बहुत खतरनाक बीमारियां, चाहे वो कैंसर हो, ग्लूकोमा हो, इस तरह की बीमारियों का रिस्क कम जो है वो आप योगा से कर सकते हैं। योगा बहुत बड़ा रोल आपकी ज़िंदगी में निभा सकता है। लगातार हर दिन अगर आप 20 से 25 मिनट अपने घर में रह के योगा करेंगे तो वो आपकी लाइफस्टाइल को बेहतर बना सकता है, क्योंकि अगर आप बाहर निकलते हैं पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, जैसे डॉक्टर ने भी कहा कि अगर आप high intensity workout, running, walking नहीं बाहर जाके कर पा रहे हैं तो आप घर में रहकर ही 20 से 25 मिनट अगर डेली अपनी लाइफस्टाइल में योगा को शामिल करेंगे तो बहुत सारी बीमारियों से आप बच सकते हैं और उसके रिस्क को कम कर सकते हैं। कैमरा पर्सन राजेश के साथ मदीहा खान, ABP news, दिल्ली।